बॉलिवुट के पावर कपल रन्बीर कपूर और आल्यावट की शादी 14 अप्रेल को हो चुकी है। लेकिन शादी के बाद दोनों के इस खास दिन की तस्वीरे और शादी में निभाए गए रीती रिवाजों के बारे में जानने के लिए लोग बेहत उत्साहित हैं। रन्बीर, आल्या दोनों ने बड़ी सादगी के साथ बिना किसी दिखावे के अपनी शादी को मायानगरी मुंबई में ही परिवार और कुछ चुनिंदा दोस्तों के साथ खास बनाया। शादी के बाद शादी के वीडियोस और तस्वीरे देख फैंस खुश है। आल्या के मंगल सुत्र और अंगूटी के बाद अब रन्बीर को उनकी ससुराल से मिले खास तोफे और सहलियों की जूता चुपाई को लेकर की गई बड़ी डिमान के बारे में भी जान लीजिये। आपको बता दे रन्बीर कपूर और आल्या भट की शादी के जश्न की तस्वीरों से लेकर इंसाइट स्टोरी तक हम आपको बता रहे हैं। आल्या के मंगल सुत्र और अंगूटी के बाद जान लीजिये की आखिर रन्बीर को अपने ससुराल से क्या खास तौफा मिला है जिसकी खूब चर्चा हो रही है। वही कपूर परिवार की तरफ से जहां आल्या को एक नयाब हीरे की अंगूटी मिली वही रन्बीर कपूर को आल्या ने बैंड पहनाया। खबरों की माने तो दूले राजा को सासु मा सोनी राजदान की तरफ से खास तौफा मिला है जिसकी कीमत धाई करोड रुपे बताई जा रही है। सोनी राजदान ने अपने दामार रन्बीर कपूर को एक बहुत ही महंगी घड़ी गिफ्ट की है जो की आसानी से मिलती भी नहीं है जिसकी कीमत भी करोडों से ही शुरू होती है। वही अगर शादी हो और जूता चुराई की रस्मे ना हो भला ये कैसे हो सकता है। वॉलिवूट की इस मच अवेटेट शादी में भी जूता चुराई की रस्म अधा की गई। और जूते के बदले रन्बीर की सालियों ने ऐसी डिवान की जिसको सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। आल्या भट की गल गैंग ने अपने जीजू से जूता चुराई में साड़े ग्यारा करोड रुपे मागे। हाला कि पैसो को लेकर चले लंबे मजाक और खीस्तान के बाद आखिर कार उन्हें एक लाख रुपे का लिफाफा दिया गया। रीती रिवाजों के अनुसार शादी में आये मेहमानों को रिटन गिफ्ट दिया जाता है। इसके लिए भी भट परिवार की तरफ से खास तयारिया की गई थी जो खुद आल्या ने कर रखी थी। बता दे रिटन गिफ्ट के तौर पर मेहमानों को बहुत खास कश्मीरी शॉल दिये गए। जिने खुद दुधन आल्या भट ने चुना था। इन शॉल्स का फैब्रिक बहुत ही खास था और हर कोई इनसे काफी जादा इंप्रेस नजर आया। आल्या और रंबीर को देश भर से फैंस की ओर से बधाईया मिल रही है। आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं।